तो हेलो, नमस्ते, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, और आज का जो हमारा सेशन है वो NEWS PAPER READING का है, ठीक है। चलो, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप यहाँ पे आ सकते हो टेलीग्राम पे, English at the rate Dean sir. और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक बार शेयर जरूर कर देना और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स कमेंट बॉक्स में दे देना, ठीक है। वीडियो को शेयर करना मत भूलना, एक मेरी तरफ से रिक्वेस्ट समझ लेना कि वीडियो को आप शेयर जरूर कर दो ताकि जो लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं वो यहाँ पे जुड़ पाएँ। आ जाओ। तो देखो, ये कहानी है, अ, राजा मान सिंह की, और 1985 में उनका इनकाउंटर होता है। एक्चुअली में जो इनकाउंटर नहीं मर्डर होता है, बट जस्टिस मिलते मिलते 2020 आ जाता है और तब जाके ये न्याय हो पाता है कि वो इनकाउंटर नहीं वो मर्डर था। और उस जुर्म में, अ, जो भी पुलिसकर्मी थे उन्हें जो है लाइफ टाइम जो है जेल की सज़ा दी गई, उन्हें लाइफ इम्प्रिजनमेंट आप बोलते हो जिसको, वो दिया गया, सेंटेंस टू लाइफ इम्प्रिजनमेंट, ठीक है ना। तो देखो कैसे लिखा गया है, कुछ इस तरह से लिखा गया कि जो न्याय है स्लो बट श्योर। न्याय धीमा तो हो सकता है, न्याय स्लो है, बहुत धीमे चलता है, बहुत धीमे मिलता है, बट श्योर, लेकिन इतना तय है कि वो मिलना ही है, मिलना, ठीक है ना। तो इस तरह से लिखा गया। किस बारे में लिखा जा रहा है, तो on Rajasthan ex royal murder case. Ex royal मतलब फार्मर, एक्स का मतलब पूर्व और रॉयल मतलब राजा से संबंधित। तो राजस्थान में एक्स रॉयल मर्डर केस मामले के ऊपर conviction of police for passing off murder as an encounter, मतलब मर्डर को इनकाउंटर के तौर पे दिखाने के लिए, पास ऑफ करने के लिए, उसको उस तरफ ले जाने के लिए, किसके द्वारा, पुलिस के द्वारा। तो उनका जो कन्विक्शन हुआ, कन्विक्शन मतलब दोष सिद्धि। तो फिर से देखो, कन्विक्शन ऑफ पुलिस किस लिए, फॉर पासिंग ऑफ मर्डर, कैसे, एज एन इनकाउंटर। वो जो कन्विक्शन है इज, वो है welcome, स्वागत योग्य। तो फाइनली ये जो मेन सब्जेक्ट, मेन वर्ब लिखा हुआ है, इसके लिए मेन सब्जेक्ट क्या है, कन्विक्शन। कन्विक्शन is welcome, जो दोष शुद्धि है, जो, जो दोष दिया गया है, जो उनको गिल्टी साबित किया गया है, वो स्वागत योग्य है। दो यद्यपि डिलेड, देरी से। इट इज नॉट ऑफन, या प्राय नहीं होता, दैट कि पुलिसमैन, जो पुलिस वाले हैं, involve in shooting people dead, जो शामिल होते हैं लोगों को, अ, मारने में, है ना, इन्वॉल्व पीपल शूटिंग डेड, मौत के घाट उतारने में, and seeking to cover up the incident, और चाहते हैं कि इंसिडेंट को कवर कर दें as an armed encounter, armed encounter के तौर पे, कि मतलब उन लोगों ने हथियार ले रखा था इसलिए हमें ऐसा करना पड़ा, आर्म्ड इनकाउंटर के तौर पे वो policeman are convicted for murder. तो ऐसा प्राय नहीं होता कि जो पुलिसमैन है they are convicted for murder, उन्हें मर्डर के लिए दोष सिद्धि कर दी जाए, मतलब मर्डर का दोषी साबित किया जाए, ऐसा प्राय नहीं होता, ठीक है ना। अच्छा, कौन से पुलिसमैन, अब ये सारी बातें इस पुलिसमैन के बारे में लिखी गई है। तो जो फाइनली हमारा पुलिसमैन सब्जेक्ट था उसका वर्ब यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर आप नहीं समझ पा रहे एक बार फिर से देखो, ये जो पुलिसमैन सब्जेक्ट है ना, इसका वर्ब यहाँ पे लिखा हुआ है, they are convicted for murder. The verdict, जो फैसला है, of the sessions court in Mathura, क्या है, सेंटेंसिंग इन 11 पुलिस पर्सनल, 11 पुलिस कर्मियों को, इंक्लूडिंग कर लीजिए एक डीएसपी, शामिल करते हुए एक डीएसपी को, to life, sentence to life, sentence मतलब वाक्य होता है, सेंटेंस मतलब सजा होता है, सेंटेंस टू डेथ मौत की सजा, सेंटेंस टू लाइफ जीवन काल की सजा। तो sentence to life for murdering Raja Man Singh comma the head of the princely state of Bharatpur, है ना, जो कि हेड थे प्रिंसली स्टेट भरतपुर के, इन राजस्थान, राजस्थान में, and two of his associates, और उनके दो एसोसिएट्स के लिए भी 1985 में, is one such rare instance, है ना। तो ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है, ये एक प्रकार का बहुत ही, अ, रेयर मामला है कि ऐसा हो कि उसमें पुलिस वालों को जो है क्या मिले, मौत की या, अ, लाइफ टाइम की सजा मिले और उनको जो है दोषी साबित किया जाए, ठीक है। अब वो कहानी पढ़ते हैं किस तरह से, पहले तो उस कहानी की थोड़ी भूमिका बनेगी और फिर कहानी को हम पढ़ेंगे। A Mathura court on Wednesday, बुधवार को, सेंटेंस, अब यहाँ पे वर्ब है सजा दिया, 11 पुलिस वालों को, including a then DSP, then मतलब उस समय के, देन प्राइम मिनिस्टर तो उस समय के प्रधानमंत्री, देन डिप्टी एसपी और इन शामिल करते हुए उस समय के डिप्टी एसपी को टू लाइफ इम्प्रिजनमेंट, लाइफ जीवन काल, है ना, लाइफ इम्प्रिजनमेंट का मतलब जीवन काल के लिए। क्यों किया ऐसा? For the murder of Raja Man Singh, Raja Man Singh के मर्डर के तौर पे। इन लोगों ने बोला इनकाउंटर है, बट ये क्या साबित हो गया, मर्डर, कॉमा, और कौन मर्डर, कौन, अ, Raja Man Singh, then titular head of, मतलब उस समय का जो टाइटल था, हेड था, है ना, जो टाइटल मिलता था उस समय का, वो टाइटुलर हेड बोला जाएगा। Then titular head of Bharatpur, कौन भरतपुर, तो रस्टवाइल प्रिंसली स्टेट, जो कि फॉर्मर प्रिंसली स्टेट था इन राजस्थान इन 1985। तो राजस्थान में वो प्रिंसली स्टेट था, पूर्व में प्रिंसली स्टेट था, है ना, तो उसके राजा जो थे, टाइटुलर हेड जो थे राजा मान सिंह, उनके मर्डर के तौर पे जीवन काल की सजा मिली 11 पुलिस वालों को, शामिल कर लीजिए उसके साथ उस समय के डिप्टी एसपी को। A lawyer for the accused, जो भी, अ, आरोपी थे उनके जो लॉयर थे, रीड आउट, उन्होंने पढ़ा द कोर्ट्स डिसीजन, कोर्ट का फैसला, before media persons, media persons के सामने, अ डे आफ्टर, एक दिन बाद, the 11 policeman were convicted of the crime. Were convicted मतलब दोषी साबित हुए, है ना, वर कन्विक्टेड एक दिन बाद, किसके एक दिन बाद, जब 11 पुलिस वाले दोषी साबित हुए क्राइम के। 3 पुलिसमैन, 3 पुलिस वाले, who were accused of forging the general diary entries. अब देखो ये जो वर्ड है ना फॉर्ज, फॉर्ज का मतलब होता है जालसाजी करना, फॉर्ज के और भी मतलब होते हैं, फॉर्ज का मतलब होता है एफर्ट डालना, ठीक है ना, फॉर्ज का मतलब होता है एफर्ट डालना, मेटल को शेप देना। बट अगर आप कोई जालसाजी कर रहे हो, जालसाजी मतलब कोई पासपोर्ट नकली जाली इलीगल बना रहे हो, तो वो भी फॉर्ज करना होता है। तो 3 पुलिस वाले who were, कॉमा करके बताया जा रहा है, who were accused of forging the general diary entries and facing charges under 218 of the IPC, है ना, जो चार्ज फेस कर रहे थे under section 218 of the IPC, however had been acquitted. फिर भी कैसे भी करके उनको क्या कर दिया गया, अक्विट कर दिया गया। अक्विट मतलब बरी कर दिया गया, ठीक है। आगे देखो, Narayan Singh, lawyer of Man Singh family, Man Singh के परिवार के जो ये लॉयर है, वकील है नारायण सिंह, ऑल्सो सेड, उन्होंने ये भी कहा, द इलेवन कॉप्स, जो ग्यारह पुलिस वाले हैं, including the then DSP Kahn Singh Bhatti, उस समय के जो डीएसपी थे कान सिंह भट्टी और एसएचओ वीरेंद्र सिंह, वर अवार्डेड, उन्हें सौंप दिया गया, मतलब उन्हें अवार्ड किया गया, उन्हें नवाजा गया, उन्हें दिया गया लाइफ इम्प्रिजनमेंट से फॉर द मर्डर, इस मर्डर के लिए। The court also directed, court ने डायरेक्ट किया द राजस्थान गवर्नमेंट, राजस्थान सरकार को, टू कंपनसेट, कि वो कंपनसेट करे the families of the three victims, जो तीन पीड़ित हैं उनके परिवार वालों को, and the four injured person, और जो चार घायल लोग थे उनके परिवार वालों को, with rupees ten thousand and rupees two thousand each respectively, मतलब एक एक को, प्रत्येक को आप दस हज़ार और दो हज़ार का मतलब जो है कंपनसेशन करोगे, ही सेड, उन्होंने बताया। आगे लिखा गया अठारह लोग शुरुआत में आरोपित किए गए थे। Of the eighteen persons initially accused, three died during trial. Trial मतलब जांच के दौरान, जो जांच हो रही थी उस केस की जांच चल रही थी, ट्रायल चल रहा था, उस दौरान तीन लोग मर गए। While one had been discharged said mister Singh, तो मिस्टर सिंह ने बताया, और जबकि एक जो है डिस्चार्ज कर दिया गया। अपार्ट फ्रॉम कान सिंह भट्टी, जो कान सिंह भट्टी हैं इस समय बयासी साल के, और वीरेंद्र सिंह है ना, the other persons convicted by the Mathura sessions court जज साधना रानी ठाकुर आर, जो अन्य लोग हैं वो कौन कौन है, तो भंवर सिंह और पदम राम और ये सारे, इसमें सारे लोगों की बात की जा रही है ये सब, है ना। अब आगे यहाँ से वो कहानी शुरू होती है ना, यहाँ से वो जो कहानी है राजा मान सिंह की वो शुरू होती है, बहुत ध्यान से समझना। The case had led to a political storm, case लेकर चला गया, जो मामला हुआ था वो लेकर चला गया था पॉलिटिकल स्टॉर्म की तरह, राजनीतिक उथल पुथल की तरफ, इन द स्टेट, राज्य में, leading to the resignation of the then Rajasthan CM, और किस ओर लेकर चला गया था, तो रेजिग्नेशन की तरफ ऑफ द देन, देन मतलब उस समय के राजस्थान के सीएम, ठीक है। आगे देखो, द इंसिडेंट टुक प्लेस, ये घटना घटित हुई, अब पूरी कहानी आपको समझ में आएगी। On February 21 1985 when Man Singh then चौसठ, जो उस समय चौसठ के थे, and his two associates were shot dead, उनको क्या कर दिया गया, गोली मार के हत्या कर दी गई बाय पुलिस, पुलिस के द्वारा। A day after he had allegedly battered, एक दिन बाद, किसके एक दिन बाद, जब उन्हें यह आरोप लगाया गया कि उन्होंने जानबूझकर बैटर कर दिया, मतलब आरोपित तौर पे उन्होंने ध्वस्त कर दिया, बैटर मतलब ध्वस्त करना, पास्ट में है तो बैटर्ड, हिज मिलिट्री जीप, अपने मिलिट्री जीप को इनटू द स्टेज, स्टेज में, कौन सा स्टेज, जो सेट किया गया था for an election rally of chief minister Shivcharan Mathur. मैं आपको बता दूं कि उस समय पे जो सीएम थे वो शिवचरण माथुर थे, और क्या हुआ कि शिवचरण माथुर का स्टेज तैयार था, इन्होंने अपनी गाड़ी मिलिट्री जीप ले आके उसमें बैटर कर दी, मतलब ध्वस्त कर दिया और उनके पूरे स्टेज को गिरा दिया। The jeep had Also demand also damaged a chopper, एक चॉपर को भी डैमेज कर दिया था। कौन सा चॉपर? जो रखा गया था at the site for the CM, उसी जगह पर सीएम के लिए वो रखा गया था। अच्छा, जब उन्होंने उस चॉपर को डैमेज किया तो इनके ऊपर आरोप लगा दिया गया कि वो सीएम को मारना चाहते थे, ठीक है। और यही वजह थी कि जब इनके ऊपर ये आरोप लगा दिया गया तो ये अपनी, अपना समर्पण करने गए और फिर उन्हें एनकाउंटर कर दिया गया और बोल दिया गया कि ये हथियार लेकर आए थे, ठीक है। अच्छा, एक और बात कि इन्होंने चॉपर क्यों गिराया, मतलब स्टेज क्यों तोड़ा, चॉपर क्यों तोड़ा, तो वो थोड़ा सा आगे भी पढ़ेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। Dushyant Singh the deceased grandson, जो मृतक है उनके मतलब ग्रैंडसन है, है ना, सेज, वो कहते हैं कि Man Singh who was the third son of Maharaja Krishna of Bharatpur, Bharatpur के जो कृष्ण महाराजा थे, है ना, महाराजा कृष्ण थे, उसके वो तीसरे बच्चे थे, तीसरे सन थे, was first elected as an MLA, उनको पहली बार एमएलए के तौर पे इलेक्ट किया गया था फ्रॉम राजस्थान इन 1952, यानी कि आज़ादी के बाद उन्नीस सौ बावन में पहली बार वो एमएलए बने। एंड वॉज, अब यहाँ सुनियो, and was undefeated till his death, और अपनी मौत तक वो कभी हारे नहीं, ठीक है। आगे देखो, मानसिंह इवन रजिस्टर्ड, मानसिंह यहाँ तक कि रजिस्ट कर ले गए। क्या रजिस्टर कर ले गए? द वेव्स ऑफ 1977, इंदिरा गांधी, आपको पता होगा जैसे मोदी जी की लहर आई थी 2014 में और अभी तक चल रही है, उसी तरह 1977 में इंदिरा गांधी की एक लहर आई थी, उसको भी झेल गए। और 1980 में जनता पार्टी, उसी बीच जनता पार्टी ने सरकार गिरा दी थी कांग्रेस की, आपको ध्यान होगा, है ना, कुछ ही समय के लिए सरकार बनी थी, तो जनता पार्टी को भी वो झेल गए। To win as an independent, और जीतते हुए किस तौर पे, एक इंडिपेंडेंट के तौर पे, अकेले के तौर पे। In the 1985 assembly elections the Congress fielded Brijendra Singh. 1985 के असेंबली इलेक्शन में जो कांग्रेस थी उसने फील्ड किया, फील्ड किया मतलब वी टू फॉर्म में, सेकंड, अ, पास्ट फॉर्म में, पास्ट इंडेफिनिट टेंस, उन्होंने तैयार किया, खड़ा किया, एक तरह से फील्ड किया ब्रजेंद्र सिंह और retired IAS officer against Man Singh, Man Singh के खिलाफ फ्रॉम डीग सीट, डीग कोई जगह थी वहाँ से। During the campaign an irate Man Singh, irate Man Singh मतलब गुस्साए मानसिंह, है ना। आयरेट वर्ड के लिए सिनोनिम कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, ठीक है। आयरेट वर्ड के लिए सिनोनिम लिख, ध्यान रहे आयरेट एडजेक्टिव है, ध्यान रहे आयरेट आपका एडजेक्टिव है। तो आयरेट मानसिंह, कोई ईडियम भी आपको ध्यान है, गुस्से वाले ईडियम्स भी आपको अगर कोई ध्यान है तो आप लिखकर बता सकते हो, ठीक है। तो an irate Man Singh damage the stage and the chopper in reaction to some Congress workers insulting the Bharatpur flag, said mister Dushyant. जो दुष्यंत है वो बताते हैं, उनके जो ग्रैंडसन है वो बता रहे हैं कि क्या हुआ था कैंपेन के दौरान, जो आयरेट मान सिंह थे, गुस्साए मान सिंह, उन्होंने डैमेज कर दिया स्टेज को और चॉपर को इन रिएक्शन, रिएक्शन में to come, in reaction to come जो आता है कांग्रेस वर्कर्स के लिए, और क्यों आता है, क्योंकि उन्होंने क्या किया था, इंसल्टिंग द भरतपुर फ्लैग, उन्होंने भरतपुर का झंडे, झंडे का अपमान किया था, उसको इंसल्ट किया था, उसी की वजह से जो रिएक्शन निकल कर आता है उसी रिएक्शन में वो उन्होंने क्या किया, चॉपर को और स्टेज को गिरा दिया।
On February 21, 1985, Raja Man Singh along with Thakur Hari Singh, Thakur Sumer Singh and others was going, है ना, वो जा रहे थे to the Deeg police station to surrender. अब यहाँ पे देखो वो जो आप ग्रामर पढ़ते हो ना कि अलॉन्ग विथ के साथ, है ना, कहाँ गया हम्म, राजा मान सिंह, हाँ देखो ये रहा अलॉन्ग विथ, है ना। तो फाइनली हमारा सब्जेक्ट कौन हो गया, राजा मान सिंह, तो इसलिए हमने वो क्या लिखा, वॉज गोइंग, है ना, with together with along with याद आ रहा है, तो वही है राजा मान सिंह वॉज गोइंग। अब अलॉन्ग विथ के साथ आप कुछ भी जोड़ दो, सब्जेक्ट हमारा क्या रहेगा, राजा मान सिंह। तो Raja Man Singh was going to the Deeg police station to surrender, अपने आप को सरेंडर करने के लिए। सरेंडर का सिनोनिम लिखकर बताओ, बहुत बढ़िया वर्ड है सरेंडर, बहुत बार पेपर में आता है, है ना। To surrender when the then deputy SP Kan Singh Bhatti, और जब उस समय के जो डिप्टी एसपी थे Kan Singh Bhatti and other policeman fired indiscriminately, बिना भेदभाव के उन्होंने क्या कर दिया, फायर कर दिया, एट हिम, उनके ऊपर, नियर द अनाज मंडी as part of a well planned conspiracy. एक वेल प्लान्ड कॉन्स्पिरेसी थी, एक षड्यंत्र था कि ये जब आएंगे समर्पण करने तो इनको मार देना है। Said Mister Dushyant in a statement, ठीक है। Man Singh and his two associates, जो मान सिंह हैं और उनके जो टू एसोसिएट्स हैं वो मर गए on the spot. And two days later Mathur had resigned, जो उस समय के सीएम थे माथुर, उनको रिजाइन भी करना पड़ा था दो दिन बाद, ठीक है। तो ये आज की कहानी थी, उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। एक छोटी सी स्टोरी, हाल ही में अभी एक दो दिन पहले the hindu में ये आर्टिकल आया था, इस पर इनको सज़ा मिली। एक अच्छा खासा एडिटोरियल भी आया था कि राजा मान सिंह के हत्यारों को सज़ा मिल गई, है ना। तो इसीलिए लिखा गया कि जस्टिस भले ही देरी से मिली बट मिला। ये श्योर है कि जस्टिस मिलना है, तय है। अगर यहाँ नहीं मिलेगा तो एक है, एक जगह है जहाँ पे सबको मिलता है न्याय, तो वो वहाँ पे मिलता है कई बार, है ना, उसके हाथ से मिलता है। अगर इस हाथ से नहीं मिला, यहाँ कानून के हाथ से नहीं मिला, तो एक ऊपर वाला है जिसके हाथ से न्याय मिलता है किसी न किसी रूप में, तो न्याय तो सबको मिलता है, ठीक है। इस बात के संग कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सेशन को एक बार जरूर शेयर कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही है, नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।